Hello everyone, this is Satpal and you are watching Option Sailor. और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे roll over की। तो देखिए, रिसेंटली मैंने एक वीडियो डाला था जिसमें मैंने आपको बताया था कि किस तरह से आप अपने एक ट्रेड को नो लॉस ट्रेड बना सकते हो कि मार्केट आपके फेवर में जाए तो आपको प्रॉफिट हो और मार्केट आपके अगेंस्ट जाए तो वहाँ पे आप किस तरह के एडजस्टमेंट कर सकते हो। तो उस वीडियो में आपका एक बहुत प्रोमिनेंट सवाल था कि roll over क्या होता है। उसमें एक और सवाल था जिसका जवाब मैंने लास्ट वीडियो में दे दिया था और इस वीडियो में मैं बात करूंगा roll over की कि roll over क्या होता है। तो देखिए, उस वीडियो में जो आपका सवाल था उसका जवाब तो आपको मिल ही जाएगा, लेकिन roll over है ये अपने आप में एक कॉन्सेप्ट है। अगर आपको roll over की नॉलेज है तो आपको इफेक्टिवली कोई भी लॉस बुक करने की ज़रूरत नहीं है अगर आप मार्केट को लॉन्ग करके प्ले करते हो तो। जी हाँ, लॉन्ग करके प्ले करना एक कंडीशन है यहाँ पे, वो आपको करना है। मार्केट को शॉर्ट करते हुए मैं आपको roll over की सलाह नहीं दूंगा और उसके पीछे का रीज़न ये है कि मार्केट का जो इनहेरेंट नेचर है वो बुलिश होता है और Nifty और बैंक Nifty ये दो ऐसे इंस्ट्रूमेंट हैं जहां पे आप ये आंख बंद करके कर सकते हो। तो चलिए आज के इस वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा कि roll over आप किस तरह से कर सकते हो, कैसे roll over को आप यूज़ करके और किसी भी लॉस को अवॉइड कर सकते हो। Roll over बेसिकली होता क्या है उसको आप समझने की कोशिश कीजिए। देखिए, roll over में क्या होता है, इस करंट मंथ की जो पोजीशन है, मान लीजिए आपने एक पोजीशन ले रखी है, आपने लेट से कॉल ऑप्शन को सेल कर रखा है। अब मार्केट अगर ऊपर जाता है तो आपको लॉस होगा और मार्केट नीचे जाता है तो आपको प्रॉफिट होगा। तो क्योंकि आपने कॉल ऑप्शन को सेल कर रखा है और अब अगर मार्केट नीचे जाता है तो आपको प्रॉफिट होगा, लेकिन अगर मार्केट ऊपर गया तो आपको लॉस आना शुरू हो जाएगा। तो वहां पे आप क्या कर सकते हो, तो यहां पे आप मार्केट से और ज़्यादा टाइम और स्पेस ले सकते हो। टाइम और स्पेस लेने का मतलब क्या हो गया कि आपने एक कॉल ऑप्शन को सेल कर रखा है और मार्केट आपके सेलिंग स्ट्राइक के पास पहुंच गया है। अब आपको क्या चाहिए, और एक्सपायरी भी पास में आ गई है। अब एक्सपायरी पास में आएगी, that means ये जो कॉन्ट्रैक्ट है it will cease to expire, कि अभी एक्सपायरी आ चुकी है तो ये कॉन्ट्रैक्ट है ये एक्सपायर हो जाएगा। तो आपने जो कॉल ऑप्शन सेल कर रखा है इसको आप अगली सीरीज में roll over कर दोगे। इससे क्या होगा, एक तो आपको थोड़ा टाइम मिल जाएगा क्योंकि अगली सीरीज में जब आप roll over करोगे तो आपको बेटर प्रीमियम मिलेंगे। क्यों? क्योंकि अगली सीरीज की टाइम वैल्यू है वो अभी पूरी बाकी है, तो वो टाइम वैल्यू और उस प्रीमियम में ऐड होगी, तो एक तो आपको प्रीमियम ज़्यादा मिलेगा, तो आपको मार्केट से स्पेस मिल गई। पहले जो कॉल ऑप्शन आपने 18500 का सेल कर रखा था, अगर नेक्स्ट सीरीज में आप इसको सेल करोगे तो आपको 100-200 प्रीमियम एक्स्ट्रा मिलेगा, तो आपने मार्केट से 100-200 पॉइंट की और जगह ले ली है। और दूसरा, आपने एक मंथ का टाइम ले लिया है, अब आपने मार्केट को एक महीना और दे दिया है कि मार्केट वहां से रिवर्स हो जाए और आपकी पोजीशन है प्रॉफिटेबल हो। तो roll over के पीछे का यही फंडा होता है कि यहाँ पे आप मार्केट से टाइम ले रहे हो और मार्केट से थोड़ी सी स्पेस ले रहे हो कि मार्केट आपके अगेंस्ट जा रहा है, तो मार्केट से आपने और एक महीने का टाइम ले लिया है कि मार्केट यहाँ से रिवर्स होके और वापस चला जाए। तो ये जो मार्केट से हम एडिशनल टाइम लेते हैं इसी को roll over बोलते हैं। तो चलिए अब बिना टाइम वेस्ट के मैं सीधा आपको स्क्रीन पर लेकर चलता हूँ और यहाँ पे आपको दिखाता हूँ कि roll over आप किस तरह से कर सकते हो। और आपका एक बहुत बड़ा जो सवाल होता है roll over में, सबसे बड़ा कंफ्यूजन roll over में क्या होता है, कोई भी नया ट्रेडर होता है वो ये सोचता है कि जब मैं roll over कर रहा हूँ तो इफेक्टिवली एक पोजीशन का लॉस तो मैं बुक कर रहा हूँ। ये सबसे बड़ा कंफ्यूजन होता है कि मैंने लेट से 18500 का कॉल ऑप्शन सेल कर रखा है, उसको मैं roll over कर रहा हूँ 18700 पे नेक्स्ट सीरीज में। तो roll over करने का मतलब क्या हो गया, जब मैंने 18500 के कॉल ऑप्शन को जब मैंने स्क्वायर ऑफ करके और नेक्स्ट सीरीज में मैंने सेम ट्रेड लिया, दैट मीन्स मैंने 18500 के कॉल में तो लॉस बुक कर ही लिया, तो फिर roll over का मतलब क्या होता है। तो देखिए ये जो लॉस आप बुक कर रहे हो यहाँ पे आपका कंफ्यूजन रहता है, लेकिन इफेक्टिवली आपने इस लॉस को बुक नहीं किया है। लॉस आप तब बुक करोगे जब मार्केट अगर रिवर्स होता है, लेट से 18500 पे मार्केट पहुंच गया है और वहीं का कॉल ऑप्शन आपने सेल कर रखा है। अब यहां से अगर मार्केट रिवर्स हो जाता है तो आपका लॉस है वो कम होना शुरू हो जाएगा। तो लॉस को बुक करने का मतलब क्या हो गया, अगर आप 18500 के कॉल ऑप्शन को यहाँ पे स्क्वायर ऑफ कर देते हो तो आपने उस लॉस को बुक कर लिया है। अब अगर मार्केट रिवर्स भी होगा तो भी आपका लॉस कम नहीं होगा। क्यों? क्योंकि आप इस लॉस को बुक कर चुके हो। अब मार्केट चाहे वापस कितना ही चला जाए, आपने ऑलरेडी उस लॉस को बुक कर लिया है, अब वो कम नहीं हो सकता। तो उसको बोलते हैं लॉस बुक करना। लेकिन अगर आपने 18500 के कॉल ऑप्शन को स्क्वायर ऑफ करके और 18700 का नेक्स्ट मंथ का कॉल ऑप्शन सेल कर दिया है, दैट मींस आपने 18500 के कॉल ऑप्शन को तो स्क्वायर ऑफ कर दिया है, लेकिन दूसरी एक सेम ऐसी पोजीशन आपने इनिशिएट कर दी है कि मार्केट अगर अभी भी रिवर्स होता है तो आपका जो लॉस है वो कम होगा। तो आपने एक ऐसी पोजीशन खड़ी कर दी है कि मार्केट रिवर्स हुआ तो उससे आपको बेनिफिट होगा। तो यहाँ पे आपने लॉस को बुक नहीं किया है। अभी भी सिनेरियो यही है कि मार्केट अगर रिवर्स हुआ तो आपका लॉस है वो कम होगा और आपको प्रॉफिट होगा। तो लॉस बुक करना तब होता है जब मार्केट आपका फेवरेबल मूव दे, लेकिन मार्केट में आपकी ऐसी कोई पोजीशन नहीं है जो उस फेवरेबल मूव से और आपका जो लॉस हुआ है उसको कम कर पाए। लेकिन roll over जब आप करते हो तो आपकी एक दूसरी पोजीशन आपने इसके अगेंस्ट ऐसी खड़ी कर दी है, इसमें स्क्वायर ऑफ होके और आपने दूसरी पोजीशन ऐसी खड़ी कर दी है कि मार्केट अगर नीचे जाएगा तो आपका जो लॉस है वो कम होगा, क्योंकि इस फेवरेबल मूव से आपको प्रॉफिट हो ऐसी पोजीशन आप ऑलरेडी एक ओपन कर चुके हो। तो इस वजह से अगर आपको कंफ्यूजन है कि roll over में एक जगह की पोजीशन का लॉस तो मैं बुक कर ही रहा हूं, तो असल में आप उसको बुक नहीं कर रहे हो, आप उसको roll over कर रहे हो। वहां पे आप लॉस बुक नहीं कर रहे हो। अगर मार्केट अभी भी नीचे जाता है या आपका फेवरेबल मूव देता है तो आपको प्रॉफिट होगा, आपका जो ओरिजिनल पोजीशन में लॉस था वो कम होगा, क्योंकि नई पोजीशन में आपको प्रॉफिट हो रहा है। तो देखिए यही चीज़ मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूं, मैं आपको स्क्रीन पर लेकर चलता हूं और ये प्रैक्टिकली करके दिखाता हूं। तो देखिए ये मैं आपको स्क्रीन के ऊपर ले आया हूं और यहां पर मैं ऑप्शन सिमुलेटर को ओपन कर लेता हूं। सिमुलेटर में मैं आपको दिखाऊंगा एक एक दिन करके आगे हम चलेंगे और वहां पे आपको roll over करके दिखाता हूं। अगर मैं आपको ये वर्बली बताऊंगा तो समझ नहीं आएगा क्योंकि दिखाने वाली चीज़ है। तो देखिए मैंने एक मंथ निकाल के रखा है नवंबर। नवंबर मंथ में क्या हुआ था, मार्केट तेज़ी से ऊपर गया था। तो वहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ। लास्ट ईयर के नवंबर के मंथ को मैं लेता हूँ। एक नवंबर को मान लीजिए आपने ट्रेड को इनिशिएट किया है और ट्वेंटी फोर्थ नवंबर की एक्सपायरी थी। तो यहाँ पे आप देखिए, ये मैंने ऑप्शन चेन को ओपन कर लिया है लास्ट ईयर के नवंबर मंथ की। तो एक नवंबर को मैं ट्रेड को इनिशिएट करूंगा। अब देखिए एक नवंबर को मार्केट कहाँ पे ट्रेड कर रहा है, एटीन वन हंड्रेड, एटीन वन हंड्रेड है, ये एट द मनी का लेवल है। तो मैं क्या करूंगा, क्योंकि मार्केट ऊपर गया था और यहाँ पे अगर आपने कॉल ऑप्शन को सेल किया होगा तो आपको लॉस हो रहा होगा, तो मैं आपको कॉल ऑप्शन ही सेल करके दिखाता हूँ। एटीन वन हंड्रेड है, ये एट द मनी का लेवल है। तो लेट से आपने इससे 100 पॉइंट ऊपर जाके और एटीन टू हंड्रेड का एक कॉल ऑप्शन सेल कर दिया है। आपका व्यू मान लीजिए ये है कि मार्केट यहाँ से नीचे गिरेगा, इस वजह से आपने एटीन टू हंड्रेड का एक कॉल ऑप्शन सेल कर दिया है। तो मैं आपको दिखाता हूँ, एटीन टू हंड्रेड का जो कॉल ऑप्शन है ये ट्रेड कर रहा है टू ट्वेंटी थ्री रुपीज़ पे, तो इसका एक लोट आपने सेल कर दिया। तो अब आप देखिए ये आपका पे ऑफ चार्ट बनता है। अब अगर मार्केट नीचे जाएगा तो आपको प्रॉफिट होगा, आपका मैक्सिमम प्रॉफिट है इलेवन थाउजेंड रुपीज़ का है। और अगर मार्केट ऊपर जाता है तो आपको लॉस होगा, आपका लॉस है वो अनडिफाइंड है क्योंकि आपने नेकेड कॉल ऑप्शन को शॉर्ट किया है। और आपका ब्रेक इवन कहाँ पे है, आपका ब्रेक इवन है एटीन फोर हंड्रेड पे। एटीन फोर हंड्रेड के बियॉन्ड अगर मार्केट ऊपर जाता है तो आपको लॉस होगा। तो अब एक एक दिन करके आगे चलते हैं। अगले दिन देखिए आपका जो लॉस है ट्वेंटी थ्री हंड्रेड रुपीज़ का है क्योंकि मार्केट ऊपर गया है और आपने कॉल ऑप्शन सेल कर रखा है। उस मंथ मार्केट तेज़ी से ऊपर गया था, इस वजह से ये मंथ मैंने लिया है ताकि मैं आपको रोल ओवर करके दिखा सकूं कि कैसे ये काम करता है। अगले दिन देखते हैं, अगले दिन मार्केट नीचे आया है और आपको यहाँ पे प्रॉफिट हो रहा है एक हज़ार रुपये का। उससे अगले दिन मार्केट एटीन वन हंड्रेड पे है, आपका प्रॉफिट है सिक्स हंड्रेड रुपीज़ का है। नेक्स्ट डे मार्केट देखिए एटीन टू एटी टू पे आ गया है और आपका लॉस है ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज़ का यहाँ पे हो रहा है और आपने सेल कर रखा है एटीन टू हंड्रेड का कॉल ऑप्शन। आपका ब्रेक इवन कहाँ पे है, एटीन फोर हंड्रेड पे। तो अगले दिन देखते हैं, अगले दिन मार्केट एटीन थ्री हंड्रेड पे पहुंच गया है, आपका लॉस है ये ट्वेंटी एट हंड्रेड रुपीज़ का हो रहा है। नेक्स्ट डे देखते हैं, अगर मार्केट मेरे ब्रेक इवन के पास आता है तो मैं एडजस्टमेंट करूंगा। अगले दिन मार्केट नीचे गिरा है, मार्केट एटीन वन फिफ्टी पे पहुंच गया है और आपका प्रॉफिट है ये ट्वेंटी थ्री हंड्रेड रुपीज़ का है। उससे अगले दिन देखिए मार्केट वापस ऊपर गया है, एटीन थ्री सिक्सटी सिक्स पे मार्केट आ गया है, आपका लॉस है ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज़ का है। तो मेरे ब्रेक इवन के पास में मार्केट जा रहा है और देखिए फोर्टीन नवंबर को और मार्केट ने ब्रेक इवन को टच कर दिया है, एटीन फोर थर्टी सिक्स पे मार्केट पहुंच गया है और मेरा ब्रेक इवन क्या है एटीन फोर ट्वेंटी थ्री। तो ब्रेक इवन को मार्केट ने पास कर दिया है। अब यहाँ पे मैं क्या कर सकता हूँ, यहाँ पे अब आप देखिए वैसे तो एडजस्टमेंट आप कई तरह के कर सकते हो, मैं आपको बताता हूँ। मैंने कॉल ऑप्शन के भी आपको एडजस्टमेंट बता रखे हैं कि अगर आप नेकेड कॉल को ट्रेड कर रहे हो और मार्केट आपको चैलेंज करता है तो आप किस तरह के एडजस्टमेंट कर सकते हो। वहाँ पे मैंने पांच एडजस्टमेंट आपको बताए थे, तो मैंने कई एडजस्टमेंट आपको बता रखे हैं। लेकिन यहाँ पे इस वीडियो में क्योंकि हम रोल ओवर की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे मैं सिर्फ आपको ये दिखाना चाहता हूँ कि रोल ओवर का कॉन्सेप्ट क्या होता है, रोल ओवर हम किस तरह से कर सकते हैं। अदरवाइज यहाँ पे और भी कई तरह के एडजस्टमेंट है जो हम कर सकते हैं। और अगर रियल मार्केट में ये मैं ट्रेड कर रहा हूँ तो ऑब्वियसली मैं रोल ओवर नहीं करूँगा, वो मैं लास्ट ऑप्शन रखता हूँ कि अगर मैं और कुछ नहीं कर पाया, कोई एडजस्टमेंट अगर काम नहीं करता है, उस केस में मैं रोल ओवर करूँगा।
अदरवाइज मैं पहले एडजस्टमेंट करके फायर फाइट करके और इस पोजीशन को मैनेज करने की कोशिश करूंगा। लेकिन जैसा कि मैंने आपको बताया आज का हमारा टॉपिक ही roll over है, तो मैं आपको यहाँ पे roll over करके इस पोजीशन को किस तरह से मैनेज कर सकता हूँ ये मैं आपको दिखाऊंगा। तो देखिए मार्केट ने मेरे ब्रेक इवन को टच कर दिया है, तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, यहाँ पे अब इस पोजीशन को मैं roll over करूँगा। आज फोर्टीन नवंबर है और नवंबर की सीरीज़ को मैं ट्रेड कर रहा हूँ, तो मैं क्या करूंगा, सेम ट्रेड को और मैं roll over कर दूंगा दिसंबर की सीरीज़ में। ये मैं किस तरह से कर सकता हूं ये आपको दिखाता हूं। तो देखिए इसको roll over करने के लिए क्या ज़रूरी है, इस पोजीशन में से मैं एग्जिट हूंगा और नई पोजीशन में अगले मंथ में बनाऊंगा। यहाँ पे मेरे को प्रीमियम पे किसी तरह का कोई सेक्रीफाइस नहीं करना है। तो जब आप roll over करो तो आप एक चीज़ का ध्यान रखिए। देखिए यहाँ पे मैंने एटीन टू हंड्रेड का जो कॉल ऑप्शन है ये टू ट्वेंटी थ्री रुपीज़ में सेल किया था और अब इसका प्राइस कितना हो गया है, थ्री हंड्रेड सिक्सटीन रुपीज़। अब ये थ्री हंड्रेड सिक्सटीन पे पहुंच चुका है और मेरा लॉस यहाँ पे फोर्टी सिक्स हंड्रेड रुपीज़ का है। मुझे चार हज़ार छः सौ रुपये का लॉस हो रहा है क्योंकि जो चीज़ मैंने टू ट्वेंटी थ्री रुपीज़ में सेल की थी अब वो थ्री हंड्रेड सिक्सटीन रुपीज़ की हो चुकी है। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, इसमें से मैं एग्जिट हो जाऊँगा। इस पोजीशन में से मैं एग्जिट हो गया, जो कॉल ऑप्शन मैंने सेल कर रखा था जिसमें फोर्टी सिक्स हंड्रेड रुपीज़ का मुझे लॉस है, इसमें से मैं एग्जिट हो गया। और अब नई पोजीशन जो मैं बनाऊंगा उसमें मेरा प्रीमियम है वो थ्री हंड्रेड सिक्सटीन या उससे ज़्यादा होना चाहिए। मतलब roll over जब हम करते हैं तो अगले मंथ में मैं जाके और देखूंगा कि कौन सी स्ट्राइक प्राइस का प्रीमियम थ्री हंड्रेड सिक्सटीन या उससे ज़्यादा है। इससे ज़्यादा जब प्रीमियम होगा उसी को आपको सेल करना है। अगर कम प्रीमियम को सेल करोगे तो फिर आप लॉस को इफेक्टिवली बुक करते जाओगे। तो यहाँ पे करना क्या है आपको, थ्री हंड्रेड सिक्सटीन जिस प्राइस पे आप एग्जिट ले रहे हो उतना या उससे ज़्यादा प्रीमियम आपको रिसीव करना है। और अगर आप इतना ही प्रीमियम रिसीव करने जाओगे तो नेक्स्ट मंथ में एटीन टू हंड्रेड से ऊपर के स्ट्राइक पे वो प्रीमियम मिलेगा, क्योंकि अभी एक मंथ की और टाइम वैल्यू ऐड हो गई है। मतलब एटीन टू हंड्रेड का कॉल ऑप्शन अगर आज नवंबर सीरीज में तीन सौ सोलह, थ्री हंड्रेड सिक्सटीन रुपीज़ पे ट्रेड कर रहा है, तो ऑब्वियसली अगर मैं दिसंबर मंथ का सेम स्ट्राइक का कॉल ऑप्शन सेल करूंगा तो उसका प्रीमियम इससे ज़्यादा होगा। और ज़्यादा क्यों होगा, क्योंकि उसमें एक महीने की टाइम वैल्यू और ऐड हो जाएगी। तो इस वजह से जब आप roll over करते हो तो आपको ज़्यादा प्रीमियम मिलते हैं सेम स्ट्राइक प्राइस पे। तो या तो आप सेम स्ट्राइक प्राइस पे ज़्यादा प्रीमियम ले लीजिए, या आप अगर थ्री हंड्रेड सिक्सटीन का प्रीमियम चाहते हो तो वो आपको और ऊपर के स्ट्राइक प्राइस पे मिलेगा। इसीलिए मैं आपको बोल रहा हूँ जब आप roll over करते हो तो आपको मार्केट से टाइम और स्पेस दोनों मिल जाते हैं कि एक तो एक महीने का ज़्यादा टाइम आपने मार्केट से ले लिया और दूसरा आपने कुशन ले लिया है, एक स्पेस ले ली है। क्योंकि अगर थ्री हंड्रेड सिक्सटीन का प्रीमियम आप देखने जाओगे अगले मंथ में तो देखिए वो आपको एटीन टू हंड्रेड के कॉल ऑप्शन पे नहीं मिलेगा, वो उससे और ऊपर के कॉल ऑप्शन पे मिलेगा। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूं। तो यहाँ पे मैंने क्या किया है, इस कॉल ऑप्शन में से मैं एग्जिट हो गया हूं और यही आपका कंफ्यूजन रहता है कि ये लॉस तो मैंने बुक कर ही लिया है। तो देखिए इस लॉस को बुक करना तब बोला जाएगा जब मैं और कोई पोजीशन इनिशिएट नहीं करता हूं, क्योंकि अब अगर मैं और कोई पोजीशन इनिशिएट नहीं कर रहा हूं तो यहाँ पे ये लॉस मैं बुक कर चुका हूं। अब अगर मार्केट नीचे भी जाता है तो ये लॉस मैंने बुक कर लिया है, ये मुझे हो चुका है, अब ये कम नहीं होगा।
लेकिन अगर मैं roll over करके और नई पोजीशन बना देता हूँ, नया कॉल ऑप्शन सेल कर देता हूँ, तो फिर ये लॉस मैंने बुक नहीं किया है, क्योंकि मार्केट अगर नीचे जाता है तो उस पोजीशन में मुझे प्रॉफिट होगा और वो प्रॉफिट मेरे इस लॉस को मिटिगेट करेगा। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ, एक और विंडो मैं ओपन कर लेता हूँ यहाँ पे, और फोर्टीन नवंबर को हम ट्रेड ले रहे हैं, तो मैं ऑप्शन सिमुलेटर को ओपन कर लेता हूँ। और फोर्टीन नवंबर का मैं roll over जो मैं कर रहा हूँ वो डेट क्या है, फोर्टीन नवंबर। फोर्टीन नवंबर को, और मैं कहाँ पे roll over करूँगा, नवंबर की सीरीज़ में मेरा ओरिजिनल ट्रेड था जिसको मैं दिसंबर में अब roll over कर रहा हूँ। तो दिसंबर का मैं लगा लेता हूँ, ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ दिसंबर को एक्सपायरी है। तो अब आप देखिए फोर्टीन नवंबर को और दिसंबर सीरीज़ की ऑप्शन चेन मैंने ओपन कर ली है, और मेरा प्रीमियम क्या था, जहाँ पे मैंने एग्जिट किया है वो प्रीमियम क्या है, 316। तो 316 या उससे ऊपर का प्रीमियम मुझे किस स्ट्राइक पे मिल रहा है ये मुझे देखना है, और उसी स्ट्राइक प्राइस को आपको सेल करना है। तो यहाँ पे अब आप देखिए 316 या उससे ऊपर का प्रीमियम आपको कहाँ पे मिल रहा है। तो यहाँ पे आप देखिए 18550 है, इसका प्रीमियम 330 है, लेकिन क्योंकि ये बीच का स्ट्राइक है तो इसको मैं ट्रेड नहीं करूंगा। तो 18500 का जो कॉल ऑप्शन है ये ट्रेड कर रहा है 358 रुपीज़ पे। तो मैं एग्जिट कितने पे हुआ हूँ, 316 पे, और जो नया ऑप्शन मैं सेल कर रहा हूँ ये ट्रेड कर रहा है 358 पे। तो इसका एक कॉल ऑप्शन मैं सेल कर दूंगा। तो ये मैंने क्या किया है, ये मैंने roll over कर दिया है। ये वाली जो पोजीशन थी इसको मैंने roll over कर दिया। यहाँ पे मैंने लॉस बुक किया फोर्टी सिक्स हंड्रेड रुपीज़ का, लेकिन अब आप देखिए जो मैंने नया ट्रेड लिया है, जो roll over किया है, यहाँ पे मेरा प्रॉफिट है ये है एटीन थाउजेंड रुपीज़ का। पहले कितना था, ये वाला जो ट्रेड था इसमें मेरा मैक्सिमम प्रॉफिट था वो इलेवन थाउजेंड रुपीज़ का था। उसके बाद मुझे फोर्टी सिक्स हंड्रेड रुपीज़ का लॉस हुआ। तो जो नया प्रॉफिट आया है ये आप देखिए इलेवन थाउजेंड जो पिछला प्रॉफिट था वो प्लस फोर्टी सिक्स हंड्रेड रुपीज़ जो मैंने लॉस बुक किया है वो दोनों आप ऐड कर दीजिए, इलेवन थाउजेंड प्लस फोर्टी सिक्स हंड्रेड, तो ये कितना हो जाता है, ये हो जाता है अराउंड पंद्रह सोलह हज़ार, फिफ्टीन सिक्सटीन थाउजेंड रुपीज़ आपका मैक्सिमम प्रॉफिट है। और ऊपर का आपका जो दो हज़ार रुपये का प्रॉफिट दिख रहा है, फिफ्टीन थाउजेंड से ऊपर का जो आपका ये, क्योंकि इसमें आपका मैक्सिमम प्रॉफिट है ये एटीन थाउजेंड रुपीज़ का है, तो ये एटीन थाउजेंड रुपीज़ का प्रॉफिट है। इसमें क्या क्या फैक्टर इन है, पिछले ट्रेड का मैक्स प्रॉफिट ग्यारह हज़ार रुपये प्लस फोर्टी सिक्स हंड्रेड, ऑलमोस्ट पाँच हज़ार रुपये का आपका ये लॉस, तो ग्यारह प्लस पाँच कितना हो गया, सिक्सटीन थाउजेंड रुपीज़। सिक्सटीन थाउजेंड रुपीज़ का आपका लॉस था और यहाँ पे आपका प्रॉफिट है एटीन थाउजेंड रुपीज़ का है। तो ऊपर का जो दो हज़ार का आपका प्रॉफिट है ये वही है जो आपने एडिशनल प्रीमियम यहाँ पे कलेक्ट किया है। यहाँ पे आपने कितने में सेल किया है, यहाँ पे देखिए 316 में आप एग्जिट हुए हो और यहाँ पे आपने जो सेल किया है वो 358 पे सेल किया है। मतलब 316 से आपने 30-40 पॉइंट ऊपर जाके और ज़्यादा प्रीमियम आपने रिसीव किया है। इस वजह से आपका जो प्रॉफिट है ये सोलह हज़ार से ऊपर गया है। तो आपका जो मैक्सिमम प्रॉफिट यहाँ पे हो रहा है एटीन थाउजेंड रुपीज़ का, ये पीछे के जो आपके लॉसेज हैं उन सबको फैक्टर इन करके बना है। तो यहाँ पे आपको इस चीज़ से नहीं डरना है कि ये मैंने लॉस बुक कर लिया है, इसके बाद मैं roll over कर रहा हूँ तो उससे क्या होगा। नहीं, जब आप roll over करते हो तो आपने लॉस को बुक नहीं किया है, आपने एक और पोजीशन बनाई है जो पीछे के लॉस वगैरह सब कुछ उसने फैक्टर इन कर लिया है और मार्केट अगर यहाँ से गिरता है तो आपको प्रॉफिट होगा। तो देखिए एक एक दिन करके मैं आगे चल के दिखाता हूँ आपको। अगले दिन आप देखिए मुझे नाइन हंड्रेड रुपीज़ का प्रॉफिट हो रहा है। उससे अगले दिन मेरा जो प्रॉफिट है ये ऑलमोस्ट टू हंड्रेड रुपीज़ का है। सेवनटीन नवंबर को और मेरा प्रॉफिट है ये फाइव हंड्रेड रुपीज़ का है। एटीन नवंबर को जो मेरा प्रॉफिट है ये ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज़ का है। अब आप देखिए मेरा लॉस कितना था फोर्टी सिक्स हंड्रेड रुपीज़ का और यहाँ पे प्रॉफिट कितना है ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज़ का। मतलब अब मेरा जो लॉस है, जो यहाँ पे फोर्टी सिक्स हंड्रेड रुपीज़ का लॉस मैंने बुक किया था, अब ये आप देखा जाए तो सिर्फ ट्वेंटी वन हंड्रेड रुपीज़ का रह गया है, क्योंकि जो मैंने roll over position की थी उसमें मुझे ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज़ का प्रॉफिट हो रहा है। तो अगले दिन आप देखिए, अगले दिन जो मेरा प्रॉफिट है ये सिक्सटी वन हंड्रेड रुपीज़ का है। मुझे सिक्सटी वन हंड्रेड रुपीज़ का प्रॉफिट हो रहा है और यहाँ पे मेरा लॉस कितना था फोर्टी सिक्स हंड्रेड रुपीज़ का। मतलब ये सारा लॉस है ये रिकवर हो गया है और उसके ऊपर मुझे फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ का प्रॉफिट हो रहा है, क्योंकि मेरा जो प्रॉफिट है नई ट्रेड में सिक्सटी वन हंड्रेड रुपीज़ का है। उसके बाद आप देखिए अगले दिन, अगले दिन मेरा प्रॉफिट है ये यहाँ पे एट थाउजेंड रुपीज़ का हो गया है। तो अब आप देखिए मेरा जो ओरिजिनल ट्रेड था उसमें मुझे लॉस आ रहा था, तो मैंने क्या किया, मैंने उस पोजीशन को roll over कर दिया। roll over करने से क्या हुआ, यहाँ पे मुझे लॉस बुक करना पड़ा फोर्टी सिक्स हंड्रेड रुपीज़ का, लेकिन जो मैंने नई पोजीशन roll over कर दी उसमें हुआ क्या कि मार्केट वापस जब रिवर्स हुआ, देखिए मार्केट यहाँ पे रिवर्स होता तो यहाँ पे भी मुझे प्रॉफिट होता या मेरा लॉस है ये कम होता, क्योंकि ये जो ट्रेड है यहाँ पे भी मैंने कॉल ऑप्शन सेल किया है और मार्केट अगर नीचे गिरता तो यहाँ पे भी ये जो लॉस है ये कम होता। लेकिन अगर मैं इसको स्क्वायर ऑफ करके और कोई नई पोजीशन नहीं लेता तो ये लॉस मैं बुक कर चुका होता। लेकिन अब क्योंकि मैंने नई पोजीशन बनाई है, मैंने इस पोजीशन को roll over किया है, यहाँ पे जरूर मैंने स्क्वायर ऑफ किया है लेकिन roll over करके नई पोजीशन बनाई है, तो अभी भी मैंने सेम सिनेरियो ओपन रखा है कि मार्केट नीचे गिरे तो मुझे प्रॉफिट हो। और सेम चीज़ यहाँ पे हुई है, जैसे ही मार्केट थोड़ा सा नीचे आया मुझे यहाँ पे एट थाउजेंड रुपीज़ का प्रॉफिट हो गया। और इससे हुआ क्या, जो यहाँ पे लॉस मैंने बुक किया था ये सारा रिकवर हो गया और यहाँ पे मुझे थर्टी फोर हंड्रेड रुपीज़ का प्योर प्रॉफिट हो रहा है। तो इस तरह से roll over करके और आप अपनी पोजीशन को मैनेज कर सकते हो। roll over करने में आपको ये कंफ्यूज नहीं होना है कि मैं इस मंथ के लॉस को बुक कर रहा हूँ, नहीं, जब आप roll over करते हो तो इस मंथ का लॉस है वो ऑलरेडी फैक्टर इन हो जाता है जो नया प्रीमियम आप सेल करते हो। लेकिन एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि जब आप roll over करते हो तो जहां पे आपने पिछली पोजीशन को स्क्वायर ऑफ किया है जो नई पोजीशन आप सेल कर रहे हो उसका प्रीमियम आपके पिछले पोजीशन जहां पे स्क्वायर ऑफ हुई है उस प्रीमियम से ज़्यादा या उसके बराबर तो होना ही चाहिए, मतलब उससे कम नहीं होना चाहिए, या तो उसके इक्वल होना चाहिए या उससे ज़्यादा होना चाहिए। तो इस तरह से आप रोल ओवर करके और अपनी पोजीशन को मैनेज कर सकते हो। रोल ओवर एक बहुत ही इफेक्टिव तरीका है। अगर आपसे कोई भी एडजस्टमेंट नहीं हो पा रहे हैं या आपके एडजस्टमेंट आपकी पोजीशन को नहीं बचा पा रहे हैं तो ये आपका लास्ट ऑप्शन होना चाहिए। पहले आप कोशिश कीजिए कि आपने जो एडजस्टमेंट सीखे हैं उनसे आप अपनी पोजीशन को मैनेज करने की कोशिश कीजिए, क्योंकि वो सबसे बेस्ट चीज़ है। अगर आप उस पोजीशन को मैनेज कर पाते हो उसी मंथ में तो दैट इज़ वेरी गुड, उससे बेटर कुछ है ही नहीं। लेकिन अगर आप वो नहीं कर पा रहे हो तो आपको लॉस बुक करने की ज़रूरत नहीं है, आप उस पोजीशन को रोल ओवर कर दीजिए। लेकिन देखिए रोल ओवर में एक चीज़ और मैं आपको बताना चाहता हूँ, रोल ओवर जो टेक्निक आप अपना सकते हो ये सिर्फ निफ्टी और बैंक निफ्टी में मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि आप सिर्फ निफ्टी और बैंक निफ्टी में इसको अप्लाई कीजिए, और वहाँ पर भी जब आप मार्केट को शॉर्ट कर रहे हो तब। देखिए रोल ओवर आप कॉल ऑप्शन को सेल करते हो वहां पे भी कर सकते हो और पुट ऑप्शन को सेल करते हो वहां पे भी आप रोल ओवर कर सकते हो। लेकिन आपको रोल ओवर करना कहाँ चाहिए, यहाँ पे मैंने आपको एग्जांपल कॉल ऑप्शन का दिखा दिया है, क्योंकि मैं आपका कॉन्सेप्ट क्लियर करना चाहता हूँ कि कैसे आप अपनी पोजीशन को मैनेज कर सकते हो, रोल ओवर बेसिकली होता क्या है। लेकिन मैं आपको रेकमेंड यही करूंगा कि कॉल ऑप्शन में रोल ओवर करने से आपको बचना चाहिए। हालांकि वहां पे भी ये इक्वली इफेक्टिव है, but still on the safer side रह के मैं आपको ये बोलूंगा कि आप पुट ऑप्शन में रोल ओवर को यूज़ कीजिए। जब आप पुट ऑप्शन को सेल करके काम करते हो वहां पे आप रोल ओवर को यूज़ कीजिए और सिर्फ निफ्टी और बैंक निफ्टी में ही यूज़ कीजिए। स्टॉक्स में ये चीज़ मैं आपको बिल्कुल रेकमेंड नहीं करता हूं। क्यों? क्योंकि देखिए निफ्टी और बैंक निफ्टी का है, इसमें हम ये श्योर हो सकते हैं कि इवेंचुअली ये जो इंडेक्स हैं ये ऊपर ही जाएंगे, इनका इनहेरेंट नेचर है दैट इज बुलिश. तो मार्केट है वो अल्टीमेटली ऊपर ही जाएगा। तो अगर आपने पुट ऑप्शन सेल कर रखा है तो आप उसको रोल ओवर करते जाइए, क्योंकि जिस दिन मार्केट वापस ऊपर जाएगा, क्योंकि मार्केट हमेशा के लिए नहीं गिरेगा, मार्केट जिस दिन ऊपर जाएगा आपका जो लॉस है वो सारा रिकवर हो जाएगा। तो रोल ओवर आप बेचे हुए पुट ऑप्शन में कीजिए, निफ्टी और बैंक निफ्टी में कीजिए। अगर आप स्टॉक्स में रोल ओवर करते हो तो देखिए स्टॉक्स में ऐसा हो सकता है कि एक बार स्टॉक गिरे और वापस दोबारा ऊपर आए ही ना, क्योंकि वो एक इंडिविजुअल स्टॉक है, उसका इंडिविजुअल एक मैनेजमेंट है। लेकिन निफ्टी है, निफ्टी इंडिया के जो टॉप 50 स्टॉक्स हैं उनसे मिलके बना है। तो अगर एक स्टॉक अंडर परफॉर्म करता है तो बाकी के स्टॉक्स हैं वो उसको वापस संभाल लेंगे। और ऑन टॉप ऑफ दैट जो स्टॉक अंडर परफॉर्म करते हैं उनको रीवैल्यूएट किया जाता है, और अगर कोई अंडर परफॉर्म कर रहा है तो उसको निकाल दिया जाता है, और जो आउट परफॉर्म करता है उसको इंक्लूड कर लिया जाता है। इस वजह से निफ्टी है ये इवेंचुअली ऊपर ही जाएगा, क्योंकि ये हमेशा इंडिया के टॉप 50 स्टॉक से मिलके बनेगा। तो यहाँ पे अगर आप पुट ऑप्शन सेल करके काम करते हो तो आपको कभी भी लॉस बुक करने की ज़रूरत नहीं है, आप हमेशा अपनी पोजीशन को रोल ओवर कर सकते हो, क्योंकि इवेंचुअली जैसे जैसे मार्केट ऊपर जाएगा आपका सारा लॉस है वो रिकवर हो जाएगा। तो लॉस आपको कभी भी बुक करने की ज़रूरत नहीं है अगर आप ऑप्शन को सेल करके काम करते हो तो, पुट ऑप्शन को सेल करके काम करते हो तो। और कहाँ पे और कहाँ पे ये मैं आपको रेकमेंड कर रहा हूँ, Nifty और बैंक Nifty में। यहीं पे आप इस चीज़ को अप्लाई कीजिए। हालांकि आप इसको स्टॉक्स में भी कर सकते हो, करने को आप हर जगह कर सकते हो, लेकिन मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि Nifty और बैंक Nifty है वहीं पे ये ज़्यादा इफेक्टिव हैं। तो चलिए अब आज के इस वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं। Thank you so much for watching the video. I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो मेक श्योर आप वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। This is Satpal signing off.